दोस्तों T20 वर्ल्ड कप 2022 के लिए महेंद्र सिंह धोनी ने घोषित करी भारत की खतरनाक प्लेइंग इलेवन, ऋषभ पंत सहित तीन दिग्गज खिलाड़ी किए बाहर। स्वागत है दोस्तों आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल Cricket DekhoJi में। आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि T20 वर्ल्ड कप 2022 के लिए भारतीय टीम की स्क्वाड की घोषणा हो चुकी है, लेकिन अब टीम इंडिया की परफेक्ट प्लेइंग XI की घोषणा महेंद्र सिंह धोनी ने कर दी है। आखिर धोनी ने अपने टीम में कौन कौन से खिलाड़ियों को शामिल किया है, ऋषभ पंत सहित कौन से तीन धुरंधर खिलाड़ियों को बाहर किया गया है, धोनी के मुताबिक टीम इंडिया की T20 वर्ल्ड कप के लिए पूरी प्लेइंग XI विस्तार से आज हम आपको बताएँगे। लेकिन उससे पहले दोस्तों, अगर आप भी महेंद्र सिंह धोनी को एक बेहतरीन खिलाड़ी मानते हो तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें और इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। तो चलिए दोस्तों, बिना वक्त गवाए हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों T20 वर्ल्ड कप 2022 में भारत और पाकिस्तान के बीच 23 अक्टूबर को एक रोमांचक मुकाबला खेला जाएगा। इस दोनों ही टीमों के बीच कांटे की भिड़ंत देखने को मिलेगी। दोनों ही टीमों के बीच यह मुकाबला काफी हाई वोल्टेज हो सकता है, जो कि दोस्तों भारतीय टीम ने आखिरकार T20 वर्ल्ड कप के लिए अपने 15 सदस्यीय खिलाड़ियों का चयन कर दिया है। हालाँकि दोस्तों टीम इंडिया में कई सारे चौंकाने वाले फैसले लिए गए हैं, लेकिन दोस्तों टीम इंडिया के लिए खुशखबरी की बात तो यह है कि जसप्रीत बुमराह पूरी तरह से फिट होकर चोट के बाद मैदान पर वापसी कर चुके हैं। पाकिस्तान के लिए भी खुशखबरी की बात तो यह है कि पाकिस्तान के तेज गेंदबाज शाहीन शाह अफरीदी भी फिट होकर मैदान पर वापसी कर चुके हैं। पिछले साल T20 वर्ल्ड कप में शाहीन शाह अफरीदी की गेंदबाजी को कोई भारतीय क्रिकेट फैंस अभी तक नहीं भुला पाया है। अफरीदी के बदौलत ही पाकिस्तान की टीम ने पिछले साल T20 वर्ल्ड कप में 10 विकेट से जीत दर्ज की थी। अफरीदी ने रोहित शर्मा, के एल राहुल, विराट कोहली का विकेट चटकाया था। तो दोस्तों ऐसे में अब भारतीय टीम इस T20 वर्ल्ड कप में पिछली हार का बदला पाकिस्तान से ले सकती है। हाल ही में एशिया कप में भारत और पाकिस्तान के बीच दो मुकाबले खेले गए थे। पहले मुकाबले में भारतीय टीम ने जीत हासिल की थी, इसके बाद दूसरे मुकाबले में पाकिस्तान की टीम ने जीत हासिल की थी। एशिया कप का हिसाब तो चुकता हुआ, लेकिन T20 वर्ल्ड कप का हिसाब बाकी है। दोस्तों ऐसे में T20 वर्ल्ड कप का पहला ही मुकाबला पाकिस्तान के खिलाफ खेला जाने वाला है और इस मैच के लिए आखिरकार महेंद्र सिंह धोनी ने अपने खतरनाक प्लेइंग XI की घोषणा कर दी है। आखिर धोनी ने अपने प्लेइंग XI में कौन-कौन से खतरनाक खिलाड़ियों को शामिल किया है, तो चलिए पूरी प्लेइंग XI विस्तार से जान लेते हैं। सबसे पहले दोस्तों सलामी बल्लेबाज के तौर पर धोनी के मुताबिक रोहित शर्मा और विराट कोहली ओपनिंग करते हुए नजर आएँगे। जी हां दोस्तों, रोहित शर्मा ने हाल ही में एशिया कप में काफी बेहतरीन प्रदर्शन किया था। रोहित के साथ के एल राहुल ने काफी खराब प्रदर्शन किया था और भारतीय टीम की हार की एकमात्र वजह के एल राहुल भी है। ऐसे में के एल राहुल को प्लेइंग XI से धोनी ने बाहर किया है और उनकी जगह विराट कोहली को ओपनिंग का जिम्मा सौंपा है। जहां दोस्तों हाल ही में विराट कोहली ने बेहतरीन बल्लेबाजी करते हुए एशिया कप में शतक जड़ा था और दोस्तों वह शतक ओपनिंग बल्लेबाजी करते ही आया था। तो ऐसे में रोहित शर्मा और विराट कोहली की ओपनिंग जोड़ी काफी खतरनाक साबित हो सकती है।
इसके अलावा नंबर तीन पर महेंद्र सिंह धोनी के मुताबिक सूर्य कुमार यादव खेलते हुए नजर आएंगे। सूर्य कुमार यादव ने अब तक भारत की तरफ से कुल 28 टी अंतर्राष्ट्रीय मुकाबले खेले हैं, जिसमें उन्होंने एक के स्ट्राइक रेट के साथ खतरनाक बल्लेबाजी करते हुए 811 रन बनाए हैं। ऐसे में सूर्या अब पाकिस्तान के खिलाफ काफी खतरनाक साबित हो सकते हैं। इसके अलावा नंबर चार पर धोनी के मुताबिक दीपक हुडा खेलते हुए नजर आएंगे। जी हाँ दोस्तों, दीपक हुडा एक ऑलराउंडर खिलाड़ी हैं, लेकिन वह बैटिंग ऑलराउंडर है, जो कि बेहतरीन बल्लेबाजी कर सकते हैं और उसके बाद जरूरत पड़ने पर गेंदबाजी भी कर सकते हैं। दीपक हुडा ने भारत की तरफ से अब तक बारह टी मुकाबले खेले हैं, जिसमें उनके बल्ले से दो सौ तिरानवे रन देखने को मिले हैं और उनके बल्ले से एक शतक भी देखने को मिला है। तो ऐसे में उम्मीद करते हैं कि नंबर चार पर अच्छा प्रदर्शन करे। आईपीएल में दीपक हुडा नंबर चार पर ही खेलते हैं और बहुत बढ़िया बल्लेबाजी करते हैं। इसके अलावा पांच पर धोनी के मुताबिक हार्दिक पांड्या खेलते हुए नजर आएंगे, जो कि एक बार फिर से बल्ले और गेंद के साथ अपना जलवा बिखेरने के लिए तैयार है। हालांकि दोस्तों, हाल ही में हुए एशिया कप में हार्दिक पांड्या का पहले ही मुकाबले में अच्छा प्रदर्शन रहा था, मैन ऑफ द मैच का अवार्ड जीता था, लेकिन उसके बाद दोस्तों हार्दिक पांड्या का ओवरऑल एशिया कप में प्रदर्शन काफी खराब रहा था, तो हार्दिक पांड्या से फॉर्म में वापसी की उम्मीद होगी। इसके अलावा दोस्तों धोनी के मुताबिक नंबर छह पर फिनिशर के तौर पर दिनेश कार्तिक खेलते हुए नजर आएंगे। जी हाँ दोस्तों, दिनेश कार्तिक ने आईपीएल में काफी खतरनाक प्रदर्शन किया, खतरनाक स्ट्राइक रेट के साथ बल्लेबाजी की, जिसके बाद उन्होंने भारत की तरफ से कई सारे सीरीज में अच्छा प्रदर्शन किया, लेकिन एशिया कप में दिनेश कार्तिक को ज्यादा खेलने का मौका नहीं दिया, जिसको लेकर धोनी काफी चिंतित हैं और ऐसे में धोनी ने एक बार फिर से दिनेश कार्तिक के लिए नंबर छह की जगह लगभग फिक्स कर दी है। इसके अलावा नंबर सात पर जडेजा तो नहीं है, तो ऐसे में धोनी के मुताबिक अक्षर पटेल जडेजा के स्थान पर खेलते हुए नजर आएंगे, जो कि जडेजा का एक बेहतरीन रिप्लेसमेंट है। अक्षर पटेल बेहतरीन गेंदबाजी के साथ साथ बल्लेबाजी में भी अच्छा खासा योगदान दे सकते हैं। इसके अलावा नंबर आठ पर धोनी के मुताबिक चहल गेंदबाजी करते हुए नजर आएंगे। T20 वर्ल्ड कप में युजवेंद्र चहल की गेंदबाजी भारतीय टीम के लिए काफी अहम होने वाली है, क्योंकि अगर चहल भारतीय टीम की तरफ से बेहतरीन गेंदबाजी करते हुए डेट ओवर्स में विकेट निकाल कर देते हैं तो टीम इंडिया के लिए यह गेम चेंजिंग खिलाड़ी साबित हो सकता है। इसके अलावा धोनी के मुताबिक तीन तेज गेंदबाज प्रॉपर गेंदबाज खेलते हुए नजर आएंगे। सबसे पहले तो धोनी ने नंबर नौ पर हर्षल पटेल को शामिल किया है। हर्षल पटेल जो कि बेहतरीन गेंदबाज हैं दोस्तों, डेट ओवर्स में काफी किफायती गेंदबाजी करते हैं और विकेट्स भी चटका कर देते हैं, तो ऐसे में हर्षल पटेल से T20 वर्ल्ड कप में अच्छे प्रदर्शन की उम्मीद होगी। इसके अलावा धोनी के मुताबिक नंबर दस पर जसप्रीत बुमराह खेलते हुए नजर आएंगे। जी हां दोस्तों, चोट के बाद जसप्रीत बुमराह अब आखिरकार मैदान पर वापसी कर चुके हैं। भारतीय टीम के लिए जसप्रीत बुमराह काफी अहम गेंदबाज हैं। अब दोस्तों जसप्रीत बुमराह से अपने फॉर्म में वापसी की उम्मीद होगी। इसके अलावा धोनी के मुताबिक नंबर ग्यारह पर चौंकाने वाला फैसला लिया गया है। जी हां दोस्तों, धोनी ने नंबर ग्यारह पर मोहम्मद शमी को शामिल किया है, जो कि एक बेहतरीन तेज गेंदबाज हैं। शुरुआत में आपको पावर प्ले में विकेट लेकर देते हैं और काफी बेहतरीन गेंदबाजी करते हैं। तो ऐसे में दोस्तों धोनी के मुताबिक कुछ इस तरह से भारतीय टीम की प्लेइंग इलेवन होगी। ऐसे में दोस्तों क्या आपको भी धोनी की यह खतरनाक प्लेइंग इलेवन पसंद है? उसका जवाब आप हमें comment करके जरूर दें। दोस्तों आपके मुताबिक क्या ऋषभ पंत को मौका मिलना चाहिए? उसका जवाब भी जरूर दे। इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें, चैनल को Subscribe जरूर करें। धन्यवाद।